हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में हम भौतिक विज्ञान का एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आए हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। यह टॉपिक है हमारा avtal darpan dwara pratibimb ka banana. दोस्तों, इस वीडियो में हम एक ट्रिक के माध्यम से देखेंगे कि अवतल दर्पण में वस्तु कहाँ पर रखी है तो उसका प्रतिबिंब कैसा बनेगा और कहाँ पर बनेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये है हमारा अवतल दर्पण, ये और इसका ये मुख्य अक्ष है। तो सबसे पहले हम मानेंगे ये हमारा एक्स वाई अवतल दर्पण है और यह इसका ध्रुव है, दर्पण का ध्रुव पी, और यह दर्पण का फोकस है, मुख्य फोकस, तथा ये वक्रता त्रिज्या सी है और यह मुख्य अक्ष का अनंत बिंदु है। अब हम देखते हैं वस्तु की स्थिति, यानी वस्तु कहाँ कहाँ पर रखी जा सकती है। तो सबसे पहले मुख्य अक्ष पर हम देखेंगे कि वस्तु हमारी कितनी स्थितियों में रखी जा सकती है। तो सबसे पहले वस्तु जो रखी जाएगी वह अनंत पर होगी। फिर दूसरे नंबर पर वस्तु रखी जाएगी वक्रता त्रिज्या और अनंत के बीच, यानी यहाँ पर, और तीसरे में वक्रता त्रिज्या पर रखी जाएगी, और उसके बाद चौथे नंबर पर रखी जाएगी वक्रता त्रिज्या और फोकस के मध्य, और पांचवें नंबर पर वस्तु रखी जाएगी फोकस पर, और छठवें नंबर पर रखी जाएगी फोकस और ध्रुव के बीच, यानी इन छह स्थितियों पर वस्तु हमारी रखी जाएगी। अब देखते हैं इनका प्रतिबिंब कैसा और कहाँ पर बनेगा। तो प्रतिबिंब की स्थिति देखते हैं। सबसे पहले यदि वस्तु इस इस साइड बनता है तो वस्तु हमारा वास्तविक होगा, और उल्टा यानी उल्टा प्रतिबिंब अगर बनता है तो वह वास्तविक प्रतिबिंब होगा, ये हमेशा होता है। और यदि वस्तु आभासी बनता है तो सीधा होगा, यानी वस्तु यदि प्रतिबिंब सीधा बनता है तो वह आभासी होगा, ये होता है। तो यदि वस्तु अनंत पर रखी है तो उसका प्रतिबिंब जैसे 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 वस्तु दर्पण के पास आती है, यानी जैसे वस्तु एक नंबर यानी अनंत पर है, फिर दूसरे नंबर पर है, यानी जैसे जैसे वस्तु इस तरफ दर्पण के पास आती है वैसे वैसे वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा बनता है। यानी जैसे वस्तु यानी छः पर नंबर पर रखी है, यानी फोकस और ध्रुव के मध्य रखी है, तो उसका प्रतिबिंब सबसे बड़ा बनेगा, आभासी और सीधा बनेगा। इसी प्रकार यहाँ नोट में कहा गया है जैसे जैसे वस्तु दर्पण के पास आती है वैसे वैसे वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा बनता है। तो अब देखते हैं यदि वस्तु अनंत पर रखी है तो इसका प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, मात्र एक ट्रिक के माध्यम से।
तो हमें क्या करना है, इधर से नंबरिंग उल्टे साइड में करना है, यानी पाँच को छः को छोड़कर पाँच नंबर से एक लिखना है नीचे, यानी फोकस के नीचे। तो इस प्रकार से एक को अगर एक से मिलाएं तो यहाँ पर ये कह सकते हैं कि यदि वस्तु अनंत पर रखी है तो उसका प्रतिबिंब जो है हमारा फोकस पर बनेगा, यानी एक का एक से मैचिंग करेंगे तो फोकस पर हमारा प्रतिबिंब बनेगा। और फिर इधर यहाँ पर दो लिखेंगे तो इसी प्रकार से यदि वस्तु अनंत और वक्रता त्रिज्या के मध्य रखी है तो उसका प्रतिबिंब जो बनेगा तो वक्रता त्रिज्या और फोकस के मध्य बनेगा, यानी दो नंबर का दो नंबर मैच करेंगे। और तीसरा नंबर है तो यानी वस्तु अगर वक्रता त्रिज्या पर रखी है तो उसका प्रतिबिंब भी वक्रता त्रिज्या पर बनेगा और समान आकार का बनेगा। अगला है यदि वस्तु वक्रता त्रिज्या और फोकस के मध्य रखी है, यानी यहाँ चार नंबर पर, तो उसका प्रतिबिंब वक्रता त्रिज्या और अनंत के मध्य बनेगा, यानी चार नंबर यहाँ पर। इसी प्रकार से अगला नंबरिंग देखेंगे तो यदि वस्तु हमारी फोकस पर रखी है, यानी यहाँ पर पाँच नंबर, तो हमारा जो प्रतिबिंब है वह अनंत पर बनेगा। और कैसा बनेगा, वस्तु से बड़ा, वास्तविक तथा उल्टा, यानी इस तरफ जो भी प्रतिबिंब बनेंगे बाएं साइड पर वो वास्तविक और उल्टे होंगे। अब वस्तु अगर छठवें नंबर यानी यहाँ पर रखी है फोकस और ध्रुव के मध्य, तो इस स्थिति में वस्तु का प्रतिबिंब हमारा दर्पण के पीछे दाएं साइड बनेगा। और कैसा बनेगा, आभासी तथा सीधा। जैसा कि शुरू में बताया था हमने कि दर्पण के पीछे जितने भी प्रतिबिंब बनते हैं वो आभासी होते हैं और आभासी प्रतिबिंब हमेशा सीधे बनते हैं। तो जैसा आपको समझ में आ गया होगा। चलिए, पी हमारा क्या है, दर्पण का ध्रुव, ये संकेत है। एफ मुख्य फोकस है, सी वक्रता त्रिज्या है और ये अनंत। नोट, यदि वस्तु का प्रतिबिंब मुख्य अक्ष से नीचे की ओर बनता है तो प्रतिबिंब वास्तविक उल्टा हो बनता है, और यदि वस्तु का प्रतिबिंब मुख्य अक्ष से ऊपर की ओर बनता है तो वस्तु का प्रतिबिंब आभासी सीधा बनता है, इसे आभासी प्रतिबिंब कहते हैं। चलिए इसको समझते हैं उदाहरण के माध्यम से। मान लेंगे ये मुख्य अक्ष है, ठीक। अब इसमें कहा गया है यदि वस्तु का प्रतिबिंब मुख्य अक्ष से नीचे की ओर बनता है तो वस्तु का प्रतिबिंब उल्टा बनता है। वस्तु का प्रतिबिंब मुख्य अक्ष से नीचे की ओर, यानी ये मुख्य अक्ष है इससे नीचे की ओर, तो जैसे कि ये ये तीर का निशान जो है नीचे की ओर है, तो मतलब कि वस्तु का प्रतिबिंब नीचे की ओर है। तो इसमें कहा गया तो प्रतिबिंब वास्तविक उल्टा बनता है। अगर ऐसा प्रतिबिंब है तो उसे वास्तविक प्रतिबिंब हमें प्राप्त होगा पर्दे पर, और उल्टा प्रतिबिंब, उल्टा तो है ही है, तो ये वास्तविक हमें प्राप्त होगा। और उसके बाद कहा गया है यदि वस्तु मुख्य अक्ष से ऊपर की ओर है, यानी मुख्य अक्ष से ऊपर की ओर, जैसा कि ये, तो अगर ऊपर की ओर बनता है तो वो प्रतिबिंब हमारा आभासी होगा और सीधा होगा। तो यही बताया गया है। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा।